हेलो दोस्तों नमस्कार देखिए आज मैं रात को आई हूँ सुभर टाइम नहीं मिला दोस्तों सिलाई कर रही थी यह सब प्लांट देख लीजिए हमारे टाफ़र पानी डाले हैं पोधों में तंकी मेरी भर गए थी कितना पानी थोड़ा सब्बह भी गया जामुन का पोधा अभी मेरे नहीं लगा अभी कल लगाएंगे शुरोड के आएंगे तो कि आपके टाइम अच्छे से दीखने रहा है लेकिन पानी सभी में डाल दिये हैं अच्छे से अब यह तीन फोर तैयार कियें इसमें छेदा करके बेटी लाई ती नहां से निर्जापुर से बाटम इसमें प्लांट लगाएंगे और यह बाल्टी है इसमें छेदा किये थे और इसमें नीचे जो है कंकल पथ्थर रखे फिर उसके बाद यह जो है जैन हरी नहीं होता है इसका जो छिलका है इसको रखे हैं फिर जो निकलता है पेड़ पौधों में का पत्ती वत्ती वह है मिटी है अब कल इसमें सदा बहार का एक पौधा है दोस्ता जो रूद बांड हो गया ह है इसी को इसी को सिफ्ट करेंगे गितम ज्यादा छोटा सा पाड़ है गितम इसमें जड़ उसका बहुत फैल गया है नीचे तक चार है दोस्तों नीचे कि पाड़निंग धरी रह जाएगी सब जान है तो जहान है ठीक है दोस्तों नमस्कार इधर का मेरे पत्ती सही नहीं है बलब जलता है बुझता है अच्छे से अभी चलाए कि तो जना था फिर बुट गया है अब रूप देखें मेरा अपन बढ़िया से तो लग क्या है कि इसको बाढ़े ज़रा सब लाग यह दिखिए यह वाला बहराटी पता नि कहां से हमारे यहां आ गया दोस्तों यह वाली पत्ती थी हमारे पास पता नि कहां से यह चोटा वाला वह यह बहुत अच्छा लगत है जिंगोनिया सुबर जैसे भवान भूखे पेट जगाते हैं इंसान को लेकिन सुलाते नहीं रात को भूखे पेट इसी तरह से आज मेरे पोधों का यह हाल हुआ है सुबर से हम आये नहीं थे लेकिन रात में ने भोजन पानी मिल गया अच्छे से दस्तों को लुरों में फ्लावरिंग बहुत अच्छे से हो रही है लौकी की ब्रांच देखिए उपर जा रहा है बढ़िया से देख लीजे मेरे गार्डन का अब यह तो प्लांट लगाए थे दस्तों देखिए आप के पास यह प्लांट उख गया था इसको देखिए लड़ा दिये कितना सुंदर लग देखने में इसकी पत्तियों कितनी बढ़ें लगती है देखने में भलाण ठावले से चाहे जो हो लेकिन यह अपने से बहुत चल्दी हो जाता है बीज चिट गीर गीर के देखिए इसमें भी बहुत जड़ा हो गया है सुबर के टाइम दिखाएंगे रात में कुछ नहीं दिख रहा है ठीक है दोस्तो नमस्कार वीडियो अच्छी लगए तो लाइक सिस्क्राइब करिएगा